मैं हूँ पंजाबन और मैं हूँ मीठे की चटोरी। तो आज मैं बना रही हूँ अपने लिए मुँह में घुल जाने वाला कोकोनट रवा केक। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। तो यहाँ पर लिया है सबसे पहले मैंने एक कप रवा, यानी कि सूजी, और इसमें डाला है मैंने एक कप भर के चीनी का। अगर आप मीठा कम खाते हैं तो आप चीनी एक कप की बजाय वन फोर्थ कप लीजिएगा। अब इन सबको मैंने एक मिक्सर ग्राइंडर में डालकर इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लूँगी। मैं डायरेक्ट इसे मिक्सी में भी डाल सकती थी, मगर आपको दिखाने के लिए मैंने इसे एक बोल में डाला है। अब इन सबको अच्छे से पीस लिया है मैंने, एकदम फाइन पाउडर बना लिया है। और इसमें डाला है मैंने आधा कप भर के ऑयल का, आधा कप ही डाला है मैंने इसमें दही और आधा कप डाला है मैंने दूध का। दही और जो दूध आपने लेना है वो रूम टेम्परेचर पर लेना है। और यहाँ एक टीस्पून भरकर मैंने डाला है वनीला एसेंस का। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर कर मैं 30 मिनट के लिए रेस्ट पर रखूँगी। और यहाँ पर देखिए आप बिहाइंड द सीन कितना मेस हो जाता है जब हम कुछ बनाते हैं, लेकिन जहाँ बात पैशन की हो वहाँ पर ये सब चलता है। तो चलिए पहले कर लेती हूँ मैं अपनी किचन क्लीन, उसके बाद करेंगे आगे का प्रोसेस। यहाँ पर रख दी है मैंने एक कढ़ाई लो फ्लेम पर प्रीहीट होने के लिए। मैं कढ़ाई में बना रही हूँ ये केक और यहाँ पर मैंने जिस टिन में केक बनाऊँगी उसको भी ग्रीस कर लिया है और यहाँ इसके नीचे मैंने एक पेपर लगा दिया है, उसे भी अच्छे से ग्रीस कर दिया है। और ये ऑलमोस्ट फोर्टी मिनट हो गए थे मुझे इस बैटर को रखे हुए। और ये देखिए पहले से अच्छे से गाढ़ा हो गया है। तो चलिए अब इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसके अंदर अब मैं ऐड करूँगी डेसिकेटेड कोकोनट। ये मैंने हाफ कप लिया है और इसमें अब डाल रही हूँ मैं बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर। और सब चीज़ें मैं मेंशन कर रही हूँ स्क्रीन पर, जो भी मैंने जितना लिया है। और इसमें डाला है मैंने एक चुटकी भर नमक का। अब इन सबको अच्छे से कट एंड फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेंगे। और अब इस जो हमारा ग्रीस किया हुआ टिन था, इसके अंदर इसे हम हम पोर कर देंगे अच्छे से। अब एक बार थोड़ा सा आपने इसको टैप करना है। अब इसे रख देंगे हम जो हमने प्री हीट कढ़ाई रखी थी उसमें, और इसको हम बेक करेंगे थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के लिए आप इसे बेक करेंगे। इसका जो पेपर था वो मैंने रिमूव कर दिया है और इसके ऊपर डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट। अच्छे से पूरे जो था मेरा केक उसके ऊपर डाल दिया था। अब इसे हाथ से थोड़ा सा दबा दिया है ताकि ये नीचे ना गिरे और इसे अब मैं कट कर रही हूँ। आपने इसे थोड़ा ठंडा कर कर ही कट करिएगा। मैंने थोड़ा हल्का ये गर्म था तभी कट कर लिया था, इसलिए ये इस तरह से खुल रहा है।
आ, लेकिन आप इसे बिल्कुल अच्छा सा जब ये ठंडा हो जाए तभी इसे कट करिएगा। तो यहाँ रेडी है हमारा
Mouth melted coconut rava cake.
मेरे से तो बिल्कुल भी वेट नहीं हो रहा था तो मैंने इस तो इसके खाना स्टार्ट कर दिया है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। हाँ लेकिन अगर आप कम शुगर खाते हैं तो मैं आपसे फिर यही कहूँगी कि आप पूरा एक कप चीनी की बजाय वन फोर्थ कप चीनी का ही डालिएगा। आप इसे गेस्ट आने पर भी बना सकते हैं या आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी इसे दे सकते हैं। तो आप भी जाइए, बनाइए और इन्जॉय करिए इसे अपनी फैमिली के साथ। And thank you so much guys for watching my videos. God bless you all.